नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं आर के ट्रेडिंग। तो दोस्तों तारीख है सात मई दो हज़ार तेईस और यहां पर आप लोगों के लिए bank nifty और निफ्टी दोनों का एनालिसिस लेकर आया हूं, हाजिर हूं कि सोमवार को कल किस लेवल पर बाइंग और सेलिंग होना चाहिए, कौन सा कॉल और कौन सा पुट लेना चाहिए आपको। ठीक है, तो चलिए इसकी सारी एनालिसिस हम लोग यहाँ पे करके करेंगे। और देखिए bank nifty ने ज़बरदस्त, यहाँ आप देख रहे हैं कि ये प्रीवियस डे के आसपास जहाँ पर ये क्लोज करने की कोशिश किया था उसी पॉइंट का इसने रिजेक्शन लिया। आप ध्यान से देखिए, यानी कि तैंतालीस हज़ार छः सौ, आप ये पाँच सौ चौरासी देख रहे हैं, राउंड नंबर आप तैंतालीस हज़ार छः सौ पकड़ लीजिए। तैंतालीस हज़ार छः सौ इसके लिए महत्वपूर्ण रजिस्टेंस एरिया बन गया और इस एरिया से अगर हम देखते हैं तो लगभग लगभग एक हज़ार पॉइंट नीचे हम ट्रेड कर रहे हैं, नीचे एक हज़ार पॉइंट है ना। लेकिन ये भी बहुत ही बढ़िया जगह है कि ये बयालीस पाँच सौ, आप यहाँ पे देखें तो जो लो लगाया था वो बयालीस पाँच सौ बेरासी का लगाया लगाया था। तो अब ये भी जान लीजिए कि बयालीस पाँच सौ अब इसका सपोर्ट एरिया बन गया। तो अब दो चीज़ें आपके समझ में आ गई होगी कि अगर हमें नया फ्रेश शॉर्ट बनाना है तो बयालीस पाँच सौ के नीचे बनाएंगे, पहली बात। अब इतना चूंकि ये गिरा है हज़ार पॉइंट, तो क्या कुछ पॉइंट जंप हो सकता है? तो बिल्कुल हो सकता है, जिसके चांस बनेंगे। तो उसके लिए किस लेवल का वेट करना है, तो इसके लिए हम लोग थोड़े से चार्ट को देखते हैं, छोटा करते हैं और इसको पंद्रह मिनट पर शिफ्ट करते हैं। देखिए चार्ट को समझने की कोशिश करेंगे हम लोग कि कहाँ पर से इसमें जंप आने के चांस बनेंगे। गैप अप गैप डाउन होगा तो उसका भी बात करेंगे, उसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी फिलहाल देखिए मैं एक लाइन यहाँ पे लगा दिया, वो बयालीस पाँच सौ पाँच सौ पचास का लेवल, नीचे आप यहाँ पे देखिए बयालीस चार सौ का लेवल। ये दो एरिया सपोर्ट एरिया दिख रहा है नजदीक में, एक तीसरा सपोर्ट आ रहा है बयालीस दो सौ। तो बयालीस दो सौ अगर ये बयालीस पाँच सौ तोड़ता है तो फिर आप ये समझिए बयालीस दो सौ तक आ जाएगा। अगर ये बयालीस पाँच सौ के लेवल को ब्रेक करता है तो बयालीस दो सौ तक के लेवल को क्लेम कर लेगा, पहली बात। लेकिन अगर ये यहाँ से ऊपर की तरफ बाउंस करता है तब तब देखिए हमें बयालीस सात सौ सात सौ पच्चीस के ऊपर एक एंट्री प्राइस लेना है, ज्यादा बेहतर रहे अगर आप बयालीस आठ सौ के ऊपर लीजिए। देखिए ध्यान से, अगर आप अभी हम क्लोज कर रहे हैं बयालीस छह सौ साठ पर, यहाँ से डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर की बात कर रहा हूँ, तो जो रिस्की ट्रेडर है वो बयालीस सात सौ बयालीस सात सौ पच्चीस के ऊपर भी एंट्री कर सकते हैं और जो सेफ ट्रेडर है वो थोड़ा बयालीस आठ सौ के ऊपर बाय करने की कोशिश करेंगे। यानी ये तीनों ही लेवल बाइंग लेवल है, ठीक है। और ये यहाँ पर से एक जंप अगर इस एरिया से बाउंस करता है तो आपको एक टारगेट मिलेगा तैंतालीस हजार का। तो ये बाय एरिया हो गया बयालीस हजार सात सौ सात सौ पच्चीस और आठ सौ ये बाय एरिया है। और इस कंडीशन में जो टारगेट मिलेगा वो आपको मिलेगा बयालीस नौ सौ और तैंतालीस हज़ार, ये तैंतालीस हज़ार तक के टारगेट बनेंगे। पहली बात, अब चूंकि तैंतालीस हज़ार राउंड नंबर का लेवल आप यहाँ पे भी देख रहे हैं, बिल्कुल इसके पास में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस सपोर्ट लिया और वापस गया, यहाँ से सपोर्ट लिया और वापस गया। आप इस चीज़ को देखते जाएं तो यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जाते तो हो सकता है अगर इसके ऊपर ये पंद्रह बीस मिनट टिक गया तो ये आपको नया लेवल फिर यहाँ तैंतालीस दो सौ तक का लेवल ये दिखा सकता है, तैंतालीस हज़ार दो सौ वाला। तब तैंतालीस हज़ार के ऊपर सस्टेन करने के बाद आपको टारगेट तैंतालीस एक सौ से तैंतालीस दो सौ तक के टारगेट देखने को, तैंतालीस दो सौ तक के टारगेट देखने को बन सकता है। इस बात का ध्यान रखना है। बहुत अच्छा हो जाए, माने बहुत बढ़िया जबरदस्त हो जाए, तब तो हो सकता है ये आपको तैंतालीस चार सौ तक चला जाए, है ना। चांस उसके कम बन रहे हैं, लेकिन अगर बहुत अच्छा हो गया तो तैंतालीस तीन सौ और तैंतालीस चार सौ भी आपके हाथ में रहेगा। अब एक चीज ये पकड़ के चलिए कि तैंतालीस पाँच सौ के ऊपर फिलहाल अभी इसको जाने में कष्ट है, तैंतालीस पाँच सौ के ऊपर जाने में इसकी हालत खराब हो जाएगी, वहां तक नहीं जा पाएगा, वहां तक का रेजिस्टेंस है इसको बहुत तगड़ा, ठीक है। अभी अब तगड़ा रेजिस्टेंस बन चुका है। फिलहाल तैंतालीस दो सौ पे भी इसको बहुत बड़ा हर्डल है, तैंतालीस दो सौ और तैंतालीस तीन सौ पे भी इसको हर्डल है। तो मैं आपको यही कहूंगा कि बयालीस नौ सौ, तैंतालीस हज़ार, तैंतालीस एक सौ, तैंतालीस दो सौ के पास अगर पहुंचता है तो आप एक बार प्रॉफिट को जरूर बुक कर लीजिए यहाँ पर, और इस हिसाब से आप यहाँ से कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। बयालीस हज़ार आठ सौ के स्ट्राइक प्राइस का आप ले सकते हैं। इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाएगा बाय साइड के लिए। अगर ये सेल होता है तो सेलिंग के लिए बहुत ही सिंपल तरीका है कि जो प्रीवियस लो है उसके नीचे निकल जाए तो सेल कर दीजिए। तो आपको सेल के लेवल भी क्लियर कट है कि बयालीस हज़ार पाँच सौ पचास के नीचे निकलता है तो सेल करिए, बयालीस हज़ार पाँच सौ के नीचे भी आप सेल कर सकते हैं। और इस कंडीशन में टारगेट आपको बयालीस चार सौ, तीन सौ, दो सौ तक के टारगेट बन जाएगा। इस बात को ध्यान रखना है, बयालीस दो सौ तक के टारगेट आते हुए नजर आ सकते हैं, यानी कि वहां से और भी तीन सौ पॉइंट की रैली। बयालीस हजार फिर इसके बाद जो इसको सपोर्ट देगा वो बयालीस हजार का इंपॉर्टेंट लेवल है, फोर्टी टू थाउजेंड का नहीं आना चाहिए यहाँ तक, बयालीस हजार तक नहीं आना चाहिए, लेकिन अगर आ जाता है तो ये फिर बेस्ट बाय जोन बनेगा। ये क्या होगा, बेस्ट बाय जोन बन जाएगा। लेकिन चूंकि बयालीस पाँच सौ पचास, पाँच सौ के नीचे आपने सेल किया तो चार सौ, तीन सौ, दो सौ के लिए आप सेल कर सकते हैं। तो आप ऊपरी स्तरों से पुट ऑप्शन ले लीजिए, बयालीस हजार पाँच सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। देखिए ओवरऑल अभी ये सिनेरियो बन रहा है, लेकिन अगर इनकेस ये गैप अप खुल गया किसी कारणवश तो मान लेते हैं कि पाँच सौ पॉइंट गैप अप खुलता है तो यहाँ से ये तैंतालीस हजार पे खुलेगा, है ना। अगर ये गैप अप खुलता है तो पाँच सौ पॉइंट अगर गैप अप खुलता है तो तैंतालीस हजार पे खुलेगा आसपास, या तैंतालीस एक सौ पे खुलेगा आसपास, है ना। देखिए अगर ये गैप अप खुलता है तो अब जो मार्केट यहाँ पे बन रहा है ना, अभी जो फिलहाल मार्केट दिख रहा है वो है सेल ऑन राइज का।
सेल ऑन राइज यानी कि उछाल पर बेचना है, है ना। उछाल, ये इतनी बड़ी जो गिरावट आई तो लोगों में थोड़ा सा फियर आ गया, तो आपको थोड़ा सा उछाल होते के साथ रेजिस्टेंस मिलेगा, ठीक है। तो तैंतालीस हजार और तैंतालीस दो सौ ये एक सेल जोन बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, सेल जोन बन जाएगा उस कंडीशन में, अगर ये गैप अप खुलता है तो, गैप अप खुलता है तो इस कंडीशन में नीचे जो टारगेट बनेगा वो बयालीस नौ सौ से लेके वापस बयालीस छह सौ तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। तो ऊपर से आप फिर से पुट ऑप्शन लेना चाहें तो पुट ऑप्शन ले लीजिए और पुट ऑप्शन आप तैंतालीस हजार के ही स्ट्राइक प्राइस के ले लीजिए। लेकिन याद रखिए कि अगर ये खुला और नीचे आया, नीचे आने के बाद सेकेंड हाफ में जब है ये वापस से तैंतालीस हजार के लेवल को अगर ये ब्रेक कर जाएगा तो फिर ये अपसाइड के मूवमेंट दिखाएगा आपको, तो इसका भी ध्यान आपको रखना है, फिर ये अपसाइड के मूवमेंट दिखा देगा, ठीक है। तो गैप अप में शुरुआत में ये स्ट्रेटेजी यूज करके चलना है। और गैप डाउन की बात करते हैं कि ये ऊपर नहीं खुल के नीचे खुल जाए, तो देखिए अब नीचे इसके बाद जो सबसे बढ़िया सपोर्ट है वो है बयालीस हजार दो सौ और दूसरा सपोर्ट है बयालीस हजार, है ना। ये दो एरिया है जो बढ़िया सपोर्ट बनता है। अगर इसके आसपास, खासकर बयालीस हजार के आसपास अगर खुलता है तो यहाँ पे किसी से पूछने की भी जरूरत नहीं है, आप बाय जरूर कर सकते हैं। आपके आप अपने भी एनालिसिस कर ले, पूरा एजुकेशनल वीडियो है ये आपके लिए, कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ। ये चार्ट के हिसाब से मैं आपको लेवल समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बयालीस हजार और बयालीस दो सौ ये आपका बाय एरिया कहलाएगा। ऊपर के साइड में टारगेट बनेगा बयालीस हजार तीन सौ से लेके बयालीस हजार छह सौ तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। आप इस अवस्था में कॉल ऑप्शन लेके चलें। कॉल ऑप्शन आप बयालीस दो सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बयालीस दो सौ के स्ट्राइक प्राइस का इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाएगा। तो ये bank nifty में गैप अप और गैप डाउन का सिनेरियो इस तरह से बनता है। बाकी अभी मैं निफ्टी की भी एनालिसिस आपके सामने कर देता हूँ और लाइव मार्केट में अगर कॉल प्राप्त करना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में तो टेलीग्राम चैनल और R K trading mobile app को जरूर ज्वाइन कर लें। फ्री ऑफ कॉस्ट में आप जाके देखें, जबरदस्त आपको कॉल मिलते हैं, कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाता है वहां पर आपसे। अब यहाँ पे देखिए कि निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में भी अब जो रेजिस्टेंस एरिया है फिलहाल अब वापस से अठारह दो सौ का इसका रेजिस्टेंस बन गया और जो बड़ा वाला रेजिस्टेंस एरिया है वो अठारह तीन सौ का है। दो सौ पचहत्तर पकड़ लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये दो सौ अस्सी है ना, यहाँ तक गया था वहां से गिर गया। तो अब नीचे ये वाला बॉक्स एरिया देख रहे हैं, ये बॉक्स एरिया ये इसका एक सपोर्ट एरिया कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, सपोर्ट एरिया। इसका मार्क कर लेते हैं तो अठारह हजार अठारह हजार तीस के आसपास का नीचे आ रहा है। तो आप यहाँ पे देखिए अगर इसके नीचे निकलता है तो आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि ये ये बॉक्स एरिया के ऊपर गया तो ऊपर चला गया, तो इस बॉक्स एरिया के नीचे आ गया तो नीचे आना चाहिए ना। तो हम लोग सेल करने के लिए रेडी रह सकते हैं ना, सेल करने के लिए जब ये अठारह हजार के नीचे गिर जाए, ठीक है। थोड़ा रिस्की ट्रेडर है तो अठारह हजार पच्चीस के नीचे भी आप सेल कर सकते हैं और जो टारगेट होगा इस कंडीशन में नीचे की तरफ में वो होगा सत्रह हजार नौ सौ पचास, सत्रह हजार नौ सौ, सत्रह हजार आठ सौ पचास और बहुत खराब होने की स्थिति में सत्रह आठ सौ। जब तक सत्रह आठ सौ के ऊपर है तब तक पॉजिटिव है, टेंशन नहीं लेना, ये एक अच्छा सपोर्ट का काम करेगा। ऊपर से आप चूंकि सेल कर चुके हैं तो आप पुट ऑप्शन लेना चाहेंगे यहाँ पर से, तो पुट ऑप्शन आप यहाँ पे लीजिए, अठारह हजार के ही स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। क्लियर है यहाँ पे। अब मान लीजिए ऐसा नहीं हुआ और यहीं से ये बाउंस कर गया ऊपर, तो ये एरिया हमेशा याद रखिए, इस एरिया के ऊपर निकलने के बाद ही इसमें तेजी आता है, इस बॉक्स एरिया। और इस बॉक्स एरिया को अगर प्राइस को पकड़ते तो ये अठारह एक सौ बीस से अठारह एक सौ पच्चीस का आता है, है ना, इसके ऊपर जाने पर। लेकिन अब चूंकि लोग कहेंगे कि इतना कौन वेट करेगा, तो देखिए अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तब तो कोई बात नहीं, आप अठारह हजार एक सौ के ऊपर भी बाय कर सकते हैं और जो सेफली बाय होगा वो अठारह एक सौ पच्चीस के ऊपर होगा, क्योंकि इस बॉक्स एरिया के ऊपर जाने के बाद मूवमेंट आया था। तो जब जैसे ही इस बॉक्स एरिया के ऊपर निकलेगा यहाँ से मूवमेंट आने की कोशिश करेगा, तो आप यहाँ पर इस एरिया के ऊपर बाय करिए। और जो टारगेट आपको लेके चलना होगा ऊपर की साइड में अठारह हजार एक सौ पचास पहला वाला, दूसरा अठारह एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी क्या है, यहाँ पे आप लेवल देख रहे हैं, इसके पास नीचे आने पे किसी तेजी से गिरा, उसके पहले अठारह एक सौ साठ भी आता जो कि मैंने अठारह एक सौ पचास यहाँ पे बताया आपको। और जब ये ब्रेक कर जाए तब अठारह हजार दो सौ और अठारह हजार दो सौ पच्चीस का, बहुत मैक्सिमम अठारह हजार दो सौ पच्चीस तक ये इस हाई को टच कर सकता है, उससे ज़्यादा की उम्मीद फिलहाल नहीं करेंगे। तो बाय किया तो जाहिर सी बात आप कॉल ऑप्शन लेना चाहेंगे यहाँ से, तो कॉल ऑप्शन लेके चलेंगे। कॉल ऑप्शन आप कितने स्ट्राइक प्राइस का लेंगे, तो अठारह हजार एक सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा, है ना। तो इस हिसाब से आप अभी निफ्टी पे व्यू बना के चल सकते हैं। अब ये भी गैप अप और गैप डाउन अगर हो जाता है तब, तो गैप अप अगर खुलता है डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट, तो मान लीजिए अभी दो सौ अभी पचहत्तर पचास के आसपास में क्लोजिंग है, और अगर ये गैप अप खुल गया ऊपर की साइड में खुल गया तो ये कहाँ खुलेगा, ये अठारह हज़ार दो सौ पॉइंट पर अगर यहाँ से खुल जाता है तो हम मान के चलते हैं अठारह दो सौ पचास पे खुलेगा। अगर ये इसके आसपास में भी खुला डेढ़ सौ पॉइंट खुला तो अठारह दो सौ पच्चीस से लेकर अठारह हज़ार दो सौ पे ही खुलेगा। तो पहला कंडीशन में आपको सेल ही करना है। क्या करना है, सेल ही करना है। जैसे ही इस एरिया के आसपास खुलेगा तो एक रिजेक्शन तो बनेगा, हाँ, उसके बाद अगर ये टाइम बिताने लगे फिर ऊपर जाए तो फिर बाय आ जाएगा, लेकिन पहला कंडीशन आपको ये सेल ही करना है, ये एरिया आपको सेलिंग एरिया ही बनेगा। टारगेट नीचे की साइड में जो आपको यहाँ से खुलेगा वो बनेगा अठारह हज़ार एक सौ पचहत्तर, अठारह हज़ार एक सौ पचास, अठारह हज़ार एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस ये बॉक्स का ऊपर वाला एरिया, और दूसरा अठारह हज़ार एक सौ जहाँ की अभी ये जिसके लेवल रिस्की ट्रेडर बाय करेंगे, और दूसरा अठारह हज़ार पचहत्तर जो कि लगभग क्लोजिंग प्राइस है यहाँ पर। इस लेवल को क्लेम कर सकते हैं। तो चूंकि सेल किया हुआ है ऊपर से तो फिर आपको यहाँ से पुट ऑप्शन लेना चाहिए। पुट ऑप्शन कितने स्ट्राइक प्राइस का, तो अठारह हज़ार दो सौ के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले सकते हैं गैप अप सिनेरियो में।
और अगर ये गैप डाउन हो गया, यानी कि नीचे ही खुल गया गैप डाउन, तो देखिए बढ़िया वाला सपोर्ट तो अठारह हज़ार था जो जिसको कि लगभग वो क्लेम कर गया, तो यहाँ से अभी इस लेवल को बात ही नहीं हो रहा है यहाँ पे ना। अब या तो ये सत्रह आठ सौ पे खुले तो आप बाय कर सकते हैं, अगर गैप डाउन डायरेक्ट खुलता है, सत्रह आठ सौ पचास पे खुलता है तब भी आप बाय कर सकते हैं। सत्रह आठ सौ आठ सौ पचास अच्छा बाय जोन बनेगा। ऊपर की साइड में टारगेट होगा सत्रह आठ सौ पचहत्तर से लेके सत्रह हज़ार नौ सौ, नौ सौ पच्चीस है ना, नौ सौ पचास, और बहुत अच्छा रहा तो वापस से अठारह हज़ार के लेवल को क्लेम कर सकता है। क्योंकि आपने नीचे के स्तर से बाय किया हुआ है तो आप कॉल ऑप्शन यहाँ पे लेना पसंद करिए सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर तो कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। तो ओवरऑल निफ्टी में एक चीज़ आ गया कि सत्रह आठ सौ के नीचे जाएगा तब खराब होंगे, सत्रह आठ सौ के ऊपर जब तक रहेगा पॉजिटिव, और अठारह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर जाने की अभी क्षमता नहीं है फिलहाल, जैसा कि दिख रहा है। अब कुछ ऐसी चीज़ें हो जाए तो अलग बात है, लेकिन अभी फिलहाल ये पोजीशन बन के चल रहा है दोस्तों। तो ये है निफ्टी और bank nifty का मेरा व्यू। अगर पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें। बाकी Telegram channel R K trading mobile app को ज्वाइन कर ले, जहाँ पे आपको लाइव मार्केट में कॉल मिलता है फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।